श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।
यूं चाहिए मोमिन को रूह उड़े सुनते हक नाम, बेशक अरस से होए क्यों खाए पिए करे आराम।
क्यों खाए पिए करे आराम। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। Shri Rajji के स्वरूप का ही वर्णन चल रहा है, किंतु साथ साथ में विरह की बात भी है। परमात्माएं Paramdham के होने का दावा करती है, समझती है स्वयं को। तो यदि ऐसा हो तो राज्य का नाम सुनते ही उनका तो शरीर छूट जाना चाहिए था, तो वो क्यों खा पी करके आराम का ही सोच रही है, मतलब उसमें दुनिया में क्यों निश्चिंत है, ये कह रहे हैं। हकारस याद आवते रूह उड़न पहुँचे खिलवत। Paramdham का स्मरण होते ही ये आत्मा तो उड़ करके मूल मिलाव में पहुंच जाना चाहिए। बेशक होए पीछे रहे हाय हाय कैसी निस्वत। तारतम्य ज्ञान प्राप्त किया सदगुरु से और अपने संदेहों का निवारण भी कर लिया और फिर भी पीछे रह गए, ये कैसा संबंध है। क्यों न खेलावे खिलवत में रूह अपने रात दिन, अपने आत्मा को रात दिन मूल मिलाव में, मूल मिलावा का आनंद लेने क्यों नहीं लगाते। खिलाने खिलाने का तात्पर्य ये है, जैसे खेलते हैं तो प्रसन्नता के लिए खेलते हैं ना, तो यही कह रहे हैं मूल मिलाव में आत्मा को आत्मा को क्यों खेलने नहीं देते। वहाँ मूल मिलाव में स्वयं हम मूल मिलाव में हैं ऐसा समझ करके आनंदित क्यों नहीं होते। हक इल में अजू जागी नहीं कहावे अरस अरवातन। तो जब Paramdham का मूल मिलावा का स्मरण ही नहीं होता है तो यही समझना चाहिए अभी भी Paramdham में जागे नहीं है। इसलिए हमारा मूल शरीर Paramdham में है, इस प्रकार का दावा कैसे कर सकते हैं।
कहने के लिए तो कहते हैं कि हमारा तन Paramdham में है और अभी तक मूल मिलावा का आनंद का अनुभव नहीं कर रहे हैं, तो जागे कहाँ हैं, इस प्रकार से कह रहे हैं। हाँ? बैठे न ख्वाब जिमी में कहे अर्श अजिम का बातन। इस नश्वर जगत में बैठ करके Paramdham के रहस्यों की बात करते हैं। हड्डी हड्डी जुदी होए ना पड़ी तो कैसी रूह मोमिन। तो इस शरीर के संद संद अलग ना हो तो ये Paramdham की आत्मा किस प्रकार कह सकते हैं। याद न चेता हक अरस यही मोमिनों बड़ा कुफर। मोमिनों का भ्रम इतना ही यही है, अज्ञानता, भ्रम, भ्रांति जो भी कहें, मोमिनों में यही है। Paramdham की बात कितनी याद नहीं रहती है, जितनी याद नहीं रहती है उतना उनमें ये भ्रम है। हक वाहिदत इल्म चीन के अजो क्यों देखे दुनी नजर। अद्वैत भूमिका का ये पूर्ण ब्रह्म परमात्मा का दिया हुआ सच्चा ज्ञान है, तारतम्य ज्ञान। इसको सुनने के बाद में भी अभी भी दुनिया के प्रति दृष्टि क्यों है? दुनिया की चीज़ें अच्छी लगती है, Paramdham की बात तो सुनते हैं तो तब तक अच्छी लगती है, और उसके बाद में फिर दुनिया में रचे पचे हैं, किसने क्या बोला किसने क्या नहीं, तो अपने बड़ाई दूसरों का दूसरों की घटाई, बस इन्हीं चीज़ों में पड़े रहते हैं। सुनते नाम हकार शका तब अरवा उड़ जाता। वैसे तो होना क्या चाहिए, तो Paramdham के जो अखंड धाम और पूर्ण ब्रह्म परमात्मा की बात सुनते ही आत्मा उसी समय इस शरीर से उड़ करके Paramdham में पहुंच जाना चाहिए, तो उसको उसी समय जागृत होना चाहिए वहाँ। हाय हाय ए बल देखिया हुक्म का अजू ए करावे बात। बड़े खेत की बात है। तो Shri Rajji के आदेश में ही ये सामर्थ्य है कि वो अभी भी Paramdham की बातें ही करवाता है, Paramdham में जागृति जागृत होने की वो तैयारी नहीं करवा रहा है। तो हो सकता है तो हुक्म ना हो, ना हुआ हो तो हम जाग भी जाते। तो अभी भी तो दुनिया का खेल दिखाने का तो वो हुक्म के हिसाब से हम देख रहे हैं, तो ये भी ऐसा लगता है। तो अब यही करावे बात कहने का तात्पर्य अभी यही बात करवा रहा है Paramdham की। तो Shri Rajji का आदेश ही है कि Paramdham का वर्णन करवा रहा है, Shri Rajji का वर्णन करवा रहा है, उनके स्वरूप का वर्णन करवा रहा है। बाकी तो वैसे देखा जाए तो वो Paramdham की जागृति हुई नहीं, अभी भी माया में ही पड़े हुए हैं, ये कहना चाह रहे हैं। वस्त्र और भूषण कहे हक अंग वाहेदत की, अब Shri Rajji के वस्त्र आभूषणों का स्वरूप का श्रृंगार का वर्णन कर रहे हैं ना, तो उसके लिए तो ये बोला ये हुक्म के कारण ही वर्णन हो रहा है, बाकी तो इतना सब कुछ Paramdham का कहाँ देखा है, ये भी कहना चाह रहे हैं। ये कहते बारीकियां अरश की हाय हाय तन उड़िया न ख्वाबी है। Paramdham की सूक्ष्म बातें करते हुए तो अभी तक ये शरीर छूटा नहीं, तो छूट जाना चाहिए था, ये तो राज्य के हुक्म के कारण ही ये टिका हुआ है। बेशक इल्म ले दिल में वर्णन किया बेशक, तो बेशक इल्म तारतम ज्ञान, संदेह निवारण करने वाला ये ज्ञान, उसको दिल में लेकर के यद्यपि उस ज्ञान को लेकर के Paramdham का वर्णन किया, हुए बेशक रूह ना उड़ी। अब इतना संदेहों के दूर होने पर भी ये आत्मा शरीर को छोड़ करके उड़ नहीं रही है। हाय हाय पहुंची ना खिलवाता का उड़ करके मूल मिलाव में जागृत नहीं हुई है, ये बड़े खेद की बात है। कहे इल्म रूहें इत है नहीं, है हुक्म तो हक का। तारतम ज्ञान तो ये भी कहता है कि तुम यहाँ हो ही नहीं, ब्रह्मात्माएं तो दुनिया में आए नहीं है, यहाँ तो Shri Rajji के हुक्म ने एक आ, ये वो, वो सब किया है, उसने ये स्वरूप धारण किया है, ब्रह्मात्मा तो कहाँ दुनिया में आ सकती है। हुए बेशका हुक्म क्यों रहे, ले हुज्जत रूह बका। जब निश्चिंत हो जाते हैं, तारतम ज्ञान से संदेह सारे दूर हो जाते हैं, तो फिर हुक्म क्यों टिका रहेगा? तो हुक्म की का भी तो कार्य पूरा होना चाहिए। तो जब अखंड Paramdham का दावा होता है, हम तो Paramdham में ही है, ये अनुभव होने लग जाए तो फिर तो ये वो दुनिया दिखनी बंद हो जाएगी। बेशक हुए जो अरश में, अरश से सो बेशक हुए वाहेदत। Paramdham के विषय में भी कोई संदेह नहीं रहा। बेशक हुए जो अरश से, जो जिन ब्रह्मात्माओं को Paramdham के विषय में कोई संदेह नहीं है, और बेशक हुए वाहेदत अद्वैत भूमिका के विषय में Shri Rajji के अद्वैत भाव में हैं, उनकी ही अंगनाएं हैं, इस संदर्भ में भी कोई संदेह नहीं है। मुतलक इल्म पाए के ऐसे ऐसा निश्चित कराने वाला ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करके हाय हाय हुक्म क्यों रहा ले हुज्जत। ये हुक्म, ये हुक्म के कारण हम ब्रह्मात्मा होने का दावा लेकर के दुनिया में कैसे बैठे हुए हैं। नए न रहे नयन देख के ही बड़ा जुल्म। Shri Rajji के नयनों के दर्शन करने का पर अब इस शरीर के नयन शरीर में ही है, इनको तो इसमें से हट जाना चाहिए था, दुनिया के तरफ दृष्टि जानी नहीं चाहिए थी, राज्य की तरफ ही दृष्टि होनी चाहिए थी। ये बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ा अत्याचार हो रहा है। अक्षरातीत के नयनों को देख करके भी इन नयनों को दुनिया देखने की लगी पड़ी है। न जानो क्यों सुरखरु करशी हक हुकुम, Shri Rajji का हुक्म इन आँखों को वो सम्मान क्यों नहीं दिला रहा है। सुरखरु का तात्पर्य तो आदर सम्मान दिलाना, तो सम्मान तो कि उसको अब Paramdham के दर्शन करवाने के बाद में तो उसका स्तर बहुत ही ऊंचा होना चाहिए ना। फिर वो दुनिया की ये छोटी छोटी चीज़ें और दुनिया के गलत सलत दृश्यों के तरफ में आंखें क्यों जाती है? तो क्यों Shri Rajji का हुक्म इन आँखों को ये सम्मान नहीं दिला रहा है? और तो Paramdham की आत्मा के शरीर के आँख होने का सम्मान क्यों नहीं दिला रहा है? ए विरहा सुन श्रवण रहे लगी न शिखा कान, Shri Rajji के इस इस विरहा को तो ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? Paramdham का अनुभव क्यों दर्शन नहीं हो रहे हैं? फिर दुनिया की तरफ क्यों देख रहे हैं? तो इस प्रकार के ये विरहा सुन करके भी ये श्रवण इंद्रियां हैं, ये शरीर में टिके हैं। लगी न शिखा कान, तो इन्होंने अब ये शिखा या क्या किसको बोलते हैं, शलाका के लिए, तो कान में वो गरम गरम शलाके क्यों नहीं लग गए? कान तो बिल्कुल किसी काम के नहीं रहने चाहिए ना दुनिया की बातें सुनने के लिए। तो राज्य की बातें सुन ली तो अब दुनिया में इंटरेस्ट कहाँ रहा, रहना ही नहीं चाहिए। हाय हाय बजूद ना गल गया सुन विरह आदि सुभान, Shri Rajji और Shyamaji के विरह को सुन करके तो फिर ये शरीर क्यों गला नहीं? तो शरीर तो किसी काम का रहना ही नहीं चाहिए, सीधा Paramdham ही देखना चाहिए, राज्य Shyamaji देखना चाहिए। संद संद टूटी नहीं सुनते विरह सुकन, इन विरह के वचनों को सुन करके तो इस शरीर के संद संद रंध्र रंध्र तो ये जोड़ जोड़ तो क्यों टूटे नहीं? रोम रोम इन तन के क्यों न लगे अंग अगिन, इस तन के रोम रोम तो ये उसमें इस तन के रोम रोम में आग क्यों नहीं लगी? ये विरह की आग की बात कर रहे हैं। बातें इन विरह की मैं गाई अंग अंग कर, तो इन विरह की बातें मैंने भी रोम रोम से गाई है। दूसरी बातें तो Shri Rajji के, के अंग अंगों का वर्णन किया है इस, इस विरह के साथ में। अचरज इन निस्वते अरवा ना गई जरबर, तो इस बात पर बड़ा आश्चर्य है कि अभी तक ये आत्मा तो वो जल बल करके तो इस शरीर से हटी नहीं।
मेरे अंग सबे उड़ना गए, सब देखा के अंग। तो Shri Rajji के अंग अंग के दर्शन करके तो मेरा ये अंग, इस शरीर का अंग क्यों नहीं छूटा, क्यों नहीं उड़े, ये शरीर, ये अंग छूट जाने चाहिए। सेज सुरंगी हक छोड़ के रही पकड़ मुर्दे का संग। अब ये आत्मा यदि चेतन है तो ये Paramdham का जो अच्छा सेज कहने का मतलब यहाँ बिस्तर की बात नहीं है। Paramdham का आश्रय परात्मा का शरीर उसमें जागृत होना चाहिए, उसको छोड़ करके इस नश्वर तन ये मुर्दा है तो इस शरीर में कैसे टिकी हुई है, इसमें शांति से सोई हुई है, तो ये कहना चाह रहा है। क्यों न उड़ी अक्कल अंग थे जो वर्णन किया रसहक। तो Shri Rajji के स्वरूप का वर्णन करते हैं तो अखंड स्वरूप है। तो ऐसा करने पर तो ये अक्ल ये बुद्धि, क्योंकि अब वर्णन तो बुद्धि के माध्यम से होगा ना, तो ये बुद्धि इस शरीर को छोड़ करके क्यों चली नहीं गई, और वैसे ही वर्णन करवा दिया। ये पूरी हाँसी बीच अरस के माहे गिरो आशिक। तो Paramdham में मूल मिलाव में ब्रह्मात्माओं के बीच में यही हंसी होनी है, क्योंकि इतनी बुद्धि भी दे दी, ज्ञान भी दे दिया, सब कुछ किया, दर्शन दे दिया, दर्शन दे करके ज्ञान दे दिया, इतना कुछ कर दिया, इतनी व्यवस्था कर दी, फिर भी आत्मा जागी नहीं। जैसे ही मूल मिलाव में जागृत होंगे तो उसके बाद में सारे दृश्य दिखाई देंगे, तो वो बस इसी से हंसी हो जाएगी। देखो तुम लोग प्रेम की बात कर रहे थे, हमारा बड़ा है, देखो कैसा है तुम्हारा, बोलेंगे तो उस समय क्या मुंह दिखाएंगे। तो ये हंसी बड़ी है, ये कहना चाह रहा है। करी हंसी हके हम पर, Shri Rajji ने हम पर हंसी की है। ता विदसों चले न किन, किंतु उस प्रकार तो Shri Rajji ने श्री हम पर जैसी हंसी की है उसके अनुरूप हम क्यों नहीं चले। कहने का तात्पर्य पहले बोल दिया कि तुम भूल जाओगे, तो हम सचेत क्यों नहीं हुए। तो अभी तक जो बीत गई है बातें, हमने कितनी गलतियां कर दी है, तो हम उसके अनुसार क्यों नहीं चले जिसके हिसाब से राज्य राज्य हमारे हंसी कर रहे हैं, तो ये तो सब बाद में पता चलेगा, लेकिन हम इस प्रकार क्यों नहीं चले, सचेत क्यों नहीं हुए। अवश्य क्यों न बने आवही जो रो पछताऊं रात दिन। जो दिन बीत गए हैं, जो जो बातें ऐसे भूल में हो गई है, अब वो दिन थोड़ा ही आएंगे, लौट करके थोड़ा ही आएंगे कि चलो हम सुधार लें।
तो जैसे ही ख्याल आए उसी समय सुधार लेना चाहिए, लापरवाही बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। तो बाकी तो रात दिन रोते रहे, पछताते रहेंगे, बीते हुए दिन है वो लौट करके नहीं आएंगे। सोई देखी जो कछु देखाए, अब देखसी जो देखाओगे। तो राज्य से प्रार्थना कर रहे हैं, हे धनी, आपने जो कुछ दिखाया वो देखा, अब जो दिखाएंगे अब भी वो देखेंगे। हंसो खेलो जानो त्यों करो, बीच अरस खेलवत के। आप हंसें, हमारा उपहास कर लें अथवा हमारे साथ में मजाक करें, खेलें, अथवा आपको जो ठीक लगे वैसा कर लीजिए। बीच अरस खेलवते Paramdham में, मूल मिलाव में, तो जो आपको ठीक लगे अब वैसे ही कर लें। मोमिन दिल अरस करके आए बैठे दिल माए, ब्रह्मात्माओं के दिल को धाम बना करके आप उसमें आकर के बैठ भी गए। खुदी रूहों इतना रही, इत गुनाह मोमिन सिर ना है। जब स्वयं राज्य आकर के हमारे हृदय में बैठ गए हों तो ब्रह्मात्माओं को अहंभाव तो रहेगा ही नहीं ना। तो इसलिए अब उसने कोई गुनाह किया, उसके द्वारा कुछ भी हुआ हो तो उसका कुछ गुनाह रहना ही नहीं चाहिए। तो अब तो सब राज्य के राज्य बैठ गए तो फिर गलत क्यों होता है? तो इस तरह से ये अपना तर्क दे रहे हैं। कभी-कभी इस, इस तरह का ऐसी बातें आती है, तो गुनाह तो होनी नहीं चाहिए। अब फिर हिसाब कर जो देखिए तो गुनाह रुआ आवत, फिर हिसाब करके देखते हैं तो ब्रह्मात्माओं को दोष तो लग ही रहा है, दोषी तो है। ये बेवरा है कलश में, इसका विवरण तो कलश ग्रंथ में दिया हुआ है। मोमिन लेसी देखते न तो ब्रह्मात्मा वहाँ देख करके इस पर ध्यान देंगे। कलश में इसका स्पष्टीकरण किया गया है कि यद्यपि राज्य सब कुछ है, फिर भी कुछ उन्होंने हमें दायित्व दिया है तो वो तो हमें ही पूर्ण करना पड़ेगा। ये बातें कलश ग्रंथ में समझाइए। रूहें मोमिन इताई नहीं, तिन वास्ते नहीं गुनाह। तो ब्रह्मात्माएं दुनिया में आई नहीं है, इसलिए उनको दुनिया का दोष कैसे लगेगा? तो नहीं लगना चाहिए, ऐसा समझ लें। पर एता गुनाह लगत हैं, इनों में जेता हिस्सा अरस का। इतना दोष तो लगेगा ही जितना अंश Paramdham का है। सुरता जो Paramdham की आई है तो जितनी आई है उतना तो दोष लगेगा ही ना। तो जिधर देखने के बाद में भूल गई है, आना जाना तो नहीं है, लेकिन दुनिया का खेल दिखाया तो देखते देखते अपने आप को ही भूल गई है, तो उतना तो उसको दोष लगेगा ही।
महामत कहे मोमिनों पर करी हासी हुकुम। Shri Rajji ने अपने हुक्म के द्वारा ब्रह्मात्माओं पर हँसी करवाई है। ना तो अरवाह तक क्यों रहे, बेशक होए हक से। अन्यथा Paramdham की आत्मा इस दुनिया में कैसे टिकी रहेगी? जब ब्रह्म ज्ञान से सत्य ज्ञान ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करके वो उनका संदेह भी दूर हो गया, फिर भी ये शरीर टिक करके क्यों रहता? तो राज्य का हुक्म ही इसको और भी दिखा रहा है, ताकि भविष्य में कुछ लवलेश मात्र भी बाकी ना रहे। कभी ये ना रहे कि कोई प्रेम हमारा ज़्यादा है तो इस हिसाब से सब कुछ राज्य का ही है। तो ये समझें ब्रह्मात्माएं, इसके लिए सब कुछ दिखाया जा रहा है। तो ऐसा समझा रहे। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
बेशक होए हक से,
बेशक होए हक से,
महामत कहे मोमिनों पर,
महामत कहे मोमिनों पर,
करी हाशी हुक्मे,
करे हासी हुक्म,
ना तो अरवाह इत क्यों रहे,
ना तो अरवाह इत क्यों रहे।
बेशक होए हक से,
बेशक होए हक से,
बेशक होए हक से।
बेशक होए हक से।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की, shri5 navtanpuridham की, जगत गुरु आचार्य श्री एक सौ आठ Krishnamani ji Maharaj की जय। Pranam.